हेलो एवरिवन आपका बहुत बहुत सागत करती हूँ अपने इस चैनल में आज बिना गैस जलाए और बहुत ही स्वाधिस्ट लड़ो की रेसिपी लेके आई हूँ इसमें आपको कोई भी जंजट करने की जुरत नहीं है बाईचांस घर में गैस नहीं है और मीठा खाने का मन है तो आप बहुत ही फास्ट तरीके से और बहुत ही स्वाधिस्ट लड़ो बना सकते हैं तो उसे बनाने के लिए मैंने यहां सूखा नारियल लिया है इसे बनाने क तो यहां मैं छोटे छोटे पीस में इसे कनवर्ट कर लेती हूँ और इसे मिक्सी ग्राइंडर में जितना बारिक हो सके उतना बारिक आप पीस लीजिएगा आप इस नारियल को यदि छीलना चाहो तो छील भी सकते हैं लेकिन मैंने यहां छीला नहीं है आप दोनों तरीके से नारियल को यूज़ कर सकते हैं तो यहां यह पिसके तैयार हो चुका है आप देख सकते हैं बिल्कुल बारिक है डाइसो ग्राम मैंने यहां शक्कर ली है एक मीडियम साइज का सूखा नारियल था और डाइसो ग्राम शक्कर ली है एक से दो टी स्पून खरबूजे की ग जो चीटा लगाते हैं वो भी नहीं लगाना है क्योंकि शक्कर में इतनी नमी होती है कि ये बहुत आसानी से लड्डू इसका बंध जाता है आप देख सकते हैं बस के वर इसको दो मिंट के लिए हमें मसलना है बहुत जादे नहीं मसलना है तो आप देख सकते हैं बढ़िया स ये हमारा सारा मैट्रियल तयार हो गया है तो इसकी अब हम लड्डू बांध लेते हैं जो भी साइज आपको चाहिए छोटा बड़ा जितना भी आप खाना पसंद करते हों तो ये इस तरीके से लड्डू बहुत इजी तरीके से बन जाते हैं इसमें आप चाहें तो बादाम क चूरा वगएरा डाल सकते हैं थोड़ा बादाम को कूट के या काजिव को कूट के इसमें एड्ड कर सकते हैं तो इस तरीके से आप देख सकते हैं बढ़िया से ये मेरे बिना गैस जलाए बिना किसी जंजट के बहुत ही स्वादिस्ट लड्डू बनके तयार हो चुके हैं मैं आपको इसे तोड़के भी दिखाती हूँ बहुत ही खस्ता एकदम फोके हलके हलके और बहुत ही स्वाधिस्ट लेड्डू बनते हैं जब भी आपका मन करें आप बनाईए आपको कोई भी परिशानी इसमें नहीं होगी ना गैस जलाना ना चासनी बनाना ना ही चीनी गला तो रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीस लाइक शेयर जरूर कीजिएगा चैनल पर पहली बार आये हैं तो सब्सक्राइब भी कर लिजेगा कर सुभा फिर मिलते हैं इसी तरह की बहुत एजी रेसिपी के साथ थैंक यू